हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी लोग? अच्छे ही होंगे, उम्मीद करता हूँ। तो आज एक मन में जो ख्याल आया उसको मैं आपको शेयर करना चाहता हूँ। कुछ है मज़ेदार, तो आप सुनें। तो सुनने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हो सके तो बेल आइकन प्रेस कर लेना। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखो, मैं बात कर रहा हूँ जो हम अपनी जनरेशन में ही ये सब काम करते होंगे, शायद आपने भी किया होगा, यदि किया है तो प्लीज़ कमेंट में बता ज़रूर देना। जैसे मान के चलो हम कोई शादी पार्टी या कहीं किसी भी प्रोग्राम में गए, ज़्यादातर मैं गांव की बता रहा हूँ और एक शहर की बता रहा हूँ। तो गांव के लोग और शहर के लोग मेहमान बन के दूसरे जो यहाँ पे प्रोग्राम होता है दूसरे के यहाँ, तो सभी जाते हैं। जाते तो हैं तो वहाँ पे मेहमानबाजी के लिए वहाँ पे पकवान बनते हैं सभी के लिए। और वहाँ की जो औरतें होती हैं तो औरतें मेहमानों का ख्याल रखती हैं। वहाँ के जो पुरुष होते हैं उनके बच्चे भी होते हैं, तो सभी मतलब जो जिसके पैर छूने वो पैर छू छूते हैं, पानी पिलाते हैं, सब मतलब पूरी व्यवस्था करते हैं। लेकिन कुछ लोग ना, वैसे बता रहा हूँ, गांव के जितने भी लोग जाएंगे तो वो जाते इस मकसद से हैं कि पकवान बनाएंगे और पकवान खींच के खाने हैं। उन्हें नहीं टेंशन के कौन सा डालडा है उसमें, कौन सा रिफाइंड है, क्या है, उनको तो बस ठूसना है। ठीक है। अब बात करें शहर के कुछ चुनिंदा लोग जाएंगे, उस चुनिंदाओं में से कुछ तो गांव से ही होंगे, लेकिन शहर में जाके ना उनका रुख परिवर्तन हो गया, मतलब चेंज हो गए वे। अब चेंज कैसे जाएंगे तो बड़ी स्टाइल में रहेंगे, स्टाइल में रहेंगे, गांव वालों से अलग ही अंदाज में पेश आएंगे। तो मतलब अब तो जी मतलब बाज़ार में रह रहे हैं, सिटी में रह रहे हैं, तो इनका कुछ अलग ही मूड है। तो मतलब जैसे पकवान है तो पकवान क्या करेंगे जी, कहेंगे नहीं मैं पकवान खाता नहीं हूँ, नहीं नहीं मेरे को दिक्कत होती है इससे, मैं खाता नहीं हूँ। तो ये लल्लुओं को ये नहीं पता कि मेहमानबाजी हो रही है तुम्हारी, तो उनके उनके यहाँ प्रोग्राम है, तो तुम पकवान नहीं खाएंगे तो भैया क्या खाएंगे? तो कहते हैं रोटी, रोटी हो रोटी, कच्चा माल कच्चा माल। अबे साले, रोटी खानी थी तो क्या झक मराने आए थे यहाँ? इतना फैशन क्यों बगरा रहा है? मतलब तेरे घर तो डेली पकवान बनते होंगे, तो तू पकवान से औंक गया है, मतलब बोरियत हो रही है ना तेरे को पकवान से। भाई ऐसा है, वो अपना काम करें कि तुम चुनिंदा लोगों के लिए रोटी बनाने बैठें, फिर तुम्हें रोटी खिलाएं। नहीं, नौटंकी मत किया करो, मज़ा नहीं आता ऐसी नौटंकी में। यार जो बना है, जितना है ना, उतना खा लो ना, काहे वैसे दूसरे को परेशान करते हो। तो बस ये इस वीडियो का मकसद था। तो, तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। आप यदि उस चुनिंदा में से हैं तो प्लीज़ शर्म ना करें, बताना, अपनी आदत को बदल लेना, क्योंकि दूसरे के यहाँ जाते हैं तो खाना जो उन्होंने बनाया उसको खाना चाहिए, ना कि अपनी चॉइस, क्योंकि चॉइस अपने घर पे की जाती है, ना कि दूसरे के यहाँ। दूसरे को अपना रुतबा मत दिखाइए यार। दूसरा है, मेहमान है, हमारे रिश्तेदार हैं, उनको अपना ऐसा रुतबा मत दिखाइए। या तो आप बीमार हैं तो अलग बात है, लेकिन आप बीमार नहीं हैं फिर भी अपने फैशन में आकर के कुछ भी, चलो।